जहिंद मेर पैरा दोस्तो जो भी बांट केशने बीडियो में एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वैसे कंडिडेट जिनका बिहार पुलिस के अंदर रिजल्ट हो गया दोस्तो और फिजिकल टेस्ट के लिए वो जो है किसी भी नोटिस का वेट कर रहे हैं दोस्तो उसका इंतिजार जो है खतम हो चुका है आपका यहाँ पर फ सबसे फर्स्ट में देख सकते हैं दोस्तो बाइस तारीका इसका आप आपका नोटिस जो है जारी कर दिया गया है इस पर जब आप क्लिक करेंगे दोस्तो तो आपका नोटिस जो है जारी हो चुका है आप डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलिग् प्रेस कर लिजे और वीडियो के अंतक बने रही है दोस्तों ताकि आपको एक एक नोटिस का एक एक निचोड़ आपको पता चल जाए और आप समझ जाए दोस्तों बीना समय गवा है हम चलते हैं वीडियो में आगे की ओर दोस्तों यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह ओफिसल वेप साइट से मैंने इसको डाउनलोड किया है दोस्तों और 5-2020 के अंतरगत जो सिपाही पद के लिए यहां पर जो है 8,415 पोस्ट के लिए दोस्तों यहां पर आप लोगों ने एक्जाम दिया था जिसका रिजल्ट जो है छे तारी को जारी किया गया दोस्तों अगर उसके अंदर जो है आपका यहां पर रिजल्ट हुआ है यानि कि आप जो है टेस्ट में पास हो गए हैं तो आप पीटी के जो है डेट का इंतजार कर रहे थे दोस्तों तो आप जान लिए यहां पर कि 28 जनवरी को आपका पीटी का जो टेस्ट है वो होने वाला दोस्तो फीजिकल टेस्ट जो है आपका होने वाला है उसके लिए ध्यान से देख लिएजे दोस्तो यहां पर कह रहा है कि पांच जनवरी 2022 को आपका ओफिसल वेपसाइट जो www.csbc.bihar.nic.in का जो ओफिसल वेपसाइट है दोस्तो उस से कंडिडेट जो किसी भी कारणवस अपना एड्मिट कार्ड डाउनलोड नहीं करवाते हैं यह प्रिवेश पत्र नहीं डाउनलोड कर पाते हैं वे 24 तारीक और 25 तारीक के बीच में उनको खुद जो है वहां पर पतना सची वाले हार्ट के निकट जो है वो इसका कारियाल नहीं है वो उसके लिए दोस्तों यहां पर अभ्यार्थी खुद होगा यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों ऑगर कोई बी कारण वस अगर यहां पर नहीं पहुंच पाते हैं या फिर कोई कारण होता है दोस्तों तो उनका जो है दूसरा सारीरिक तच्छता का कोई भी उनको अपसर जो है वो नहीं दिया जाएगा यानि कि दूसरी बार उनको physical test का मौका नहीं मिलेगा उसके जिम्मेदार वो खूद होंगे इसके साथ में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो जो admit card पर लिखा होगा आपको क्या क्या लेके जाना है वहाँ पर कौन-कौन से प्रमान पत्र आपको ले जाने होंगे वो जो है आपका PT का admit card आएगा दोस्तों physical test का admit card आएगा उस पर लिखा होगा दोस्तों और जेरोक्स क्रिट चाया प्रती यानि कि जेरोक्स भी आपको लेके जाना है यहाँ देख सकते हैं दोस्तों कि वैद एक पहचान पत्र होना चीए जैसे आपका अधार काड़ हो गया पहचान पत्र हो गया दोस्तों या फिर driving license और कोई भी आप ID एक लेके जाए जिस पर आप आपका certificate वह यहाँ पर होना चाहिए और यह जन्मती थी के साथ में जो आपका मैट्रिक का certificate नूल certificate होता दोस्तों वह यहाँ पर होना चाहिए यहाँ पर सबसक्त देख सकते हैं लिखा हुआ है सब यहाँ पर और वैसे candidate जो आप यहाँ पर general category से विलोंग करते हैं या फिर S लेके से यहाँ पर जाती प्रमान पत्र जो है वो बना कर रखना होगा और समिट करना होगा दोस्तों वो लेके जाना होगा फिजिकल टेस्ट के अंदर यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि बिहार राज के स्थाय प्रमान पत्र का जो आप लेके जाना होगा जिसको आप प्रमान पत्र भी आपका यहां पर जो है वो लगने वाला है अगर आप ग्रीर अच्छा के दोस्तों तो आप यहां पर जो है उसका प्रमान पत्र भी आपके पास होगा तो वह भी आप यहां पर सामिल जो है कर सकते हैं लगा सकते हैं अगर मूल के हैं अगर आप तो वह भी या फिर बिहार सेन के अंदर जो है आपने किसी फ्रकार का सेवा दिया है, कोई भी बटालियन के अंदर तो आपके पास जो परमांट पतर है वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं, उसको अंदर आपको छूट मिलेगा. इसमें दोस्तों अगर आप किसी भी स्वतंतरता सेनानी के नातिपोता है तो उसका सर्टिफिकेट भी आपको होगा वो सारा कुछ जो है आपको ले के जाना होगा इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप लोग कोविड से रिलेटेड खास करके यहाँ पर देख सकते हैं कि सक बहुत भी पाया जाएगा उनको यहाँ पर जो है वो फिजिकल टेस्ट देनी की अनुमती नहीं दी जाएगी यहाँ पर साफ साफ आप लोग देख सकते हैं कि वैसे कंडिडेट जिनको करोना संक्रमन के लच्छन होंगे उनको यहाँ पर अनुमती जो है वो नहीं दिया जाएगा इसके लावा आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कि यहां पर जाने के साथ-साथ आप जो है अपना मास्क लगा कर जाएंगे प्रोपर तरीके से और हैंड सैनिटाइजर एक लेके जाएंगे दोस्तों अपना खाने पीने का जो चीज है वो खुद आप अपने सेन्ड कर दिजिए यह मेरा रिक्वेस्ट है और वीडियो को जıtना हो सकता है उतना ज़ादा अपने दोस्तों में सेयर करूए और एक लाइक जरूर आपका लाइक दोस्तों सबसे पहले हम इसी चैनल के माध्यम से आपको जानकारी देंगे तो चैनल दोस्तों सब्कस्क्रा